नमस्कार साथियों, बिना किसी पूर्व योजना के हम किसी भी लक्ष्य को शत प्रतिशत प्राप्त नहीं कर सकते हैं और इसी बात को ध्यान में रखते हुए हमारे शिक्षा महानिदेशक एवं शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारियों का ये कहना है और ये मानना है कि विद्यालय में विद्यालय विकास योजना के साथ ही साथ शिक्षक कार्य योजना भी होनी चाहिए, तभी हम शिक्षा के लक्ष्यों को शत प्रतिशत प्राप्त कर सकते हैं। आइए अपने सभी शिक्षक साथियों के लिए आज की वीडियो में हम अपने द्वारा जो कार्य योजना बनाए हैं एक शिक्षक के रूप में, उसको आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। यहाँ पर ये हमारी शिक्षक कार्य योजना है कक्षा पाँच के लिए। इस पंजिका का ये जो ऊपर का टाइटल है और इसको हम इस तरह से डेकोरेट किए हैं और इसके अंदर देखते हैं इसका फर्स्ट पेज, जिसमें एक शिक्षक का परिचय दिया गया है और शिक्षक का पूर्ण परिचय, जिसमें शिक्षक का नाम, शिक्षक की आईडी, शिक्षक की शैक्षिक योग्यता और प्रथम नियुक्ति तिथि, प्रथम नियुक्ति विद्यालय और वर्तमान विद्यालय का नाम, वर्तमान विद्यालय में नियुक्ति तिथि, क्योंकि शिक्षक ट्रांसफ़र लिए हुए भी हो सकता है और प्रमोशन लिए हुए भी हो सकता है वर्तमान विद्यालय में। इसके बाद देखिए अपनी कार्य योजना का दूसरा पृष्ठ, जिसमें कक्षा की छात्र संख्या का विवरण दिया गया है इस प्रकार से, क्योंकि एक शिक्षक को अपने कक्षा कक्ष के प्रत्येक बच्चे या प्रत्येक छात्र छात्रा के बारे में पता होना चाहिए कि वो किस वर्ग का है और किस कैटेगरी का है। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं कुल बालक, कुल बालिका और कुल बच्चों का योग। अनुसूचित जाति बालक, अनुसूचित जाति बालिका, पिछड़ा वर्ग बालक, पिछड़ा वर्ग बालिका, सामान्य वर्ग बालक, सामान्य वर्ग बालिका और दिव्यांग बालक। हमारे क्लास में सिर्फ एक ही दिव्यांग बालक है, यहाँ पर हमने दिव्यांग बालक का ही विवरण दिया है, कोई दूसरा बच्चा नहीं है। सर्वे के दौरान बहुत से सर्वे होते हैं जिसमें हमको अपने बच्चों की कैटेगरी भी पता होनी चाहिए, तो ये भी आप अपनी कार्य योजना में अंकित करके रखें। एक शिक्षक के रूप में कार्य योजना के अंतर्गत यहाँ पर हमने प्रथम प्रश्न लिया है कि मिशन प्रेरणा के अंतर्गत कक्षा शिक्षण से पूर्व शिक्षक की क्या-क्या तैयारी होनी चाहिए। तो इसमें देखिए शिक्षक की कार्य योजना तैयार की जानी चाहिए, जिसमें जो कि आपके सामने समय हम प्रस्तुत कर रहे हैं इस तरह की, और शिक्षक डायरी तैयार होनी चाहिए, प्रेरणा लक्ष्य की जानकारी, प्रेरणा सूची में अंकित दक्षताओं की जानकारी और विभाग द्वारा प्राप्त तीनों मॉड्यूल आधारशिला, ध्यान आकर्षण, शिक्षण संग्रह एवं आधारशिला, शिक्षक संदर्शिकाएँ, प्रिंट रिच मटेरियल, गणित अधिगम किट आदि की जानकारी या अध्ययन होना चाहिए। इसके साथ ही साथ अपने कर्म के प्रति कर्तव्य बोध होना चाहिए। देखिए दूसरा प्रश्न, प्रधानाध्यापक द्वारा निर्मित विद्यालय विकास योजना के आधार पर अपनी कक्षा में संपादित आपके क्या कार्य हैं? तो यहाँ पर अपने कार्यों का बिंदुवार विवरण दिया है। दिवसवार इंचार्ज प्रधानाध्यापक होते हुए सोमवार की प्रार्थना कक्षा पाँच के बच्चों द्वारा इतनी शक्ति हमें देना दाता एवं प्रार्थना स्थल पर नारे, व्यायाम आदि का जो काम है पंद्रह मिनट का, वो मेरे द्वारा संपादित किया जाता है सोमवार के दिन। दूसरा बिंदु, दैनिक छात्र उपस्थिति के उपरांत पाँच मिनट तक अनुपस्थित छात्रों को उनके अभिभावकों को कॉल कर विद्यालय न भेजने का कारण जानते हुए छात्र को विद्यालय बुलाने का प्रयास करना। तीसरा बिंदु, पूर्व से निर्मित अपनी शिक्षक डायरी के अनुसार कक्षा शिक्षण शुरू कर संपादित करना। प्रत्येक शुक्रवार के दिन समय साढ़े बारह बजे से और एक बजे तक पीटीएम यानी अभिभावक शिक्षक बैठक करना, जिसमें कि बच्चे से संबंधित कोई भी समस्या है वो अभिभावकों को अवगत कराना और अभिभावकों से भी शिक्षक को अवगत होना। प्रत्येक शनिवार को शिक्षक और प्रधानाध्यापक की जो बैठक होनी है साढ़े बारह से एक बजे तक, उसको भी संपादित करना और किस तरह से संपादित करना, यहाँ पर अपने बिंदु को हमने स्पष्ट किया है। छठा बिंदु है अपनी कक्षा कक्ष को प्रिंट रिच मटेरियल, स्वनिर्मित टीएलएम और लर्निंग कॉर्नर पुस्तकालय आदि से सजाना। इसमें प्रेरणा तालिका और प्रेरणा सूची भी आती है। भोजना अवकाश के दौरान अपनी कक्षा के बच्चों को बैठक व्यवस्था कराकर हाथ धुलवाना आदि, यानी उनको भोजन कराने की ज़िम्मेदारी कक्षा अध्यापक की होने के कारण हम अपनी क्लास को ये काम कराते हैं। आगे देखिए, छुट्टी के समय अपनी कक्षा के बच्चों को पंक्तिबद्ध कर राष्ट्रीय गान के उपरांत विद्यालय से बाहर अपनी देखरेख में निकालना।
अपनी कक्षा कक्ष में लगी हुई प्रेरणा तालिका को भरना, प्रेरणा सूची में अंकित दक्षताओं को ध्यान में रखते हुए बच्चों को शिक्षण कराना। बच्चों की प्राप्त दक्षताओं का आकलन करने हेतु साप्ताहिक, मासिक, छमाही यानी कि अर्धवार्षिक और वार्षिक लिखित व मौखिक परीक्षण कर रिपोर्ट पंजिका में अंकित करना। प्रश्न नंबर तीन में देखिए, आपकी शिक्षक डायरी आपके द्वारा कैसे तैयार की जाती है। तो विभाग द्वारा प्राप्त शिक्षक डायरी पेज नंबर ग्यारह, शिक्षण योजना एक दृष्टि में। यहाँ पर आप देखिए इस तरह से, इस फॉर्मेट को यहाँ पर इस तरह से देखिए। इसमें आपको क्या देखने को मिलता है कि मासिक योजना आपको तैयार करनी होगी, जहाँ पर चार सप्ताहों का विभाजन करके ये मासिक योजना तैयार करनी है। यानी प्रत्येक माह में जो शिक्षण कार्य करना है उन लक्ष्यों को आपको यहाँ पर पहले से ही तैयार करना होगा, जो कि आपकी दैनिक शिक्षण योजना बनाने में और कक्षा शिक्षण कराने में मार्ग प्रशस्त करती है। देखिए चौथे नंबर पर जो प्रश्न है उसको भी ध्यान से देखिए। आपके द्वारा लर्निंग कॉर्नर यानी आपकी कक्षा कक्ष में जो लर्निंग कॉर्नर यानी पुस्तकालय बना हुआ है छोटा सा, उसका उपयोग बच्चों के लिए किस कालांश में और कैसे किया जाता है? तो अपनी कक्षा कक्ष में पुस्तकालय इशू पंजिका के माध्यम से बच्चों को पुस्तक इशू करते हैं, यानी बच्चों को देते समय जो पुस्तकालय की पंजिका है जिसमें बच्चों का नाम अंकित है, उसको किस बच्चे को हमने बुक इशू की है उस तारीख में वो दिनांक और वो समय डालते हुए बुक देते हैं। और ये काम करते हैं हम अपनी जो कक्षा कक्ष के कालांश सात में, यानी जो विद्यालय की समय सारणी के अनुसार हमको सातवां कालांश मिलता है, अर्थात अंतिम कालांश में हम पुस्तकालय का संचालन करते हैं। इसी तरह से प्रश्न नंबर पाँच है, खेल सामग्री का उपयोग किस कालांश में कैसे किया जाता है? तो खेल सामग्री भी इशू पंजिका के माध्यम से ही बच्चों को दी जाती है और भोजनावकाश के तुरंत बाद, भोजनावकाश के तुरंत बाद कालांश पाँच में खेलने के उपरांत अपनी देखरेख में वस्तुओं की गिनती कर निर्धारित समय पर रख दी जाती है, निर्धारित स्थान पर रख दी जाती है। और अपने कार्यों से संबंधित छठा प्रश्न देखिए, कक्षा शिक्षण के दौरान आपके द्वारा कौन-कौन सी गतिविधियाँ कक्षा में या कक्षा से बाहर अपनाई जाती हैं। तो कभी-कभी हम बच्चों को कहानियाँ या कविताएँ भी कराते हैं और उनको जब एक्सप्लेन करते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर व्याख्यान विधि और खेल गतिविधि, ये तो बहुत ही रोचक होती है क्योंकि प्राइमरी स्कूल है है ना, प्राइमरी के बच्चों के लिए दूसरा अंताक्षरी और भ्रमण गतिविधि और गायन गतिविधि आदि, इस तरह की गतिविधियाँ हम अपने कक्षा शिक्षण में संपादित करते हैं। सातवां प्रश्न है, अपनी कक्षा कक्ष में छात्र उपस्थित और नामांकन वृद्धि के हेतु आपके द्वारा किया गया प्रयास क्या है? तो इसमें देखिए, समस्त बैठकों में जैसे प्रबंध समिति और अभिभावक शिक्षक बैठक में नियमित प्रतिभाग कर बैठक के सदस्यों को अपने विद्यालय की गुणवत्ता को बताते हुए उन्हें बच्चों की उपस्थिति और नामांकन में वृद्धि हेतु मोटिवेट करना और उन्हें अभिप्रेरित अभिप्रेरित करना, ये मेरे द्वारा किया जाता है। अब आते हैं कोविड के समय। देखिए, बहुत से शिक्षण के बहुत से पहलू ऐसे आए थे जिसमें ई पाठशाला और ऑनलाइन शिक्षण वगैरह इन पर बल दिया गया था। तो इससे संबंधित यहाँ पर हमने अपने कार्यों का वर्णन इस प्रश्न के माध्यम से किया है कि विभाग द्वारा प्रेषित अभी तक दीक्षा ऐप पर कितने प्रशिक्षण आपके द्वारा किए गए हैं जिनका आपने अपनी कक्षा शिक्षण में उपयोग किया है। तो अभी तक दीक्षा ऐप में प्रोफाइल में जाकर जब मैं देखी हूँ तो मेरे कुल 140 प्रशिक्षण हुए हैं। तो नेचुरल सी बात है कि इन इन प्रशिक्षणों को हमने जब किया है तो इनसे कुछ ना कुछ सीखा है जिनका उपयोग हमने अपने कक्षा शिक्षण में किया है। आप द्वारा कितने बच्चों को विद्यालय के व्हाट्सएप ग्रुप पर जोड़ा गया है और क्यों? तो मेरी कक्षा में 22 बच्चे हैं, परंतु जो स्मार्टफोन है वो 11 बच्चों के पास ही है। तो ऑनलाइन शिक्षा हेतु इन बच्चों को व्हाट्सएप ग्रुप पे जोड़ा गया था और जोड़ा गया है और बच्चों के अभिभावकों के पास केवल जोड़ा गया है। इसके बाद देखते हैं प्रश्न नंबर 10, आपने अब तक कितने बच्चों के स्मार्टफोन में दीक्षा ऐप, प्रेरणा लक्ष्य, रीड अलोंग ऐप डाउनलोड करा दिए हैं? तो देखिए, जब एक शिक्षक इन सूचनाओं का अपने कक्षा कक्ष का आकलन करेगा तो क्या होगा कि प्रधानाध्यापक को आ, सारी क्लासेस का नहीं करना पड़ेगा। इसलिए प्रत्येक शिक्षक की यह ज़िम्मेदारी है कि वो अपने कक्षा कक्ष की समस्त शासनादेश में जो भी निर्देश आते हैं, उनका अनुपालन करें और उन सभी कार्यों को संपादित करें ताकि विद्यालय का कार्य भली भांति संपादित हो सके। क्या आप प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, क्या आप नियमित साप्ताहिक क्विज जो विभाग द्वारा प्रेषित की जाती है बच्चों को कराती हैं या कराते हैं? हाँ, अपने मोबाइल से स्वयं कराती हूँ क्योंकि अभिभावक बच्चों को मोबाइल नहीं देते हैं और जब से विद्यालयों में बच्चों का आना शुरू हुआ है तब से क्विज़ कम बच्चों को कराई गई है, क्योंकि कक्षा शिक्षण के दौरान अगर हम बच्चों को ज़्यादा क्विज़ कराते हैं तो कक्षा डिस्टर्ब होती, क्लास डिस्टर्ब होती है, क्योंकि जो अन्य बच्चे बचे हुए हैं वो शोर करते हैं। तो ये आ, हमारी कार्य योजना थी। अब इसमें अंतिम प्रश्न हमने लिखा है कि आप कब तक अपनी कक्षा को प्रेरक कक्षा बनाएँगे? तो आ, अपनी कोशिश, अपने प्रयास के आधार पर हमने यहाँ पर वर्ष 2022 तक अपनी कक्षा को प्रेरक कक्षा बनाने में हम सफल होंगे। और क्योंकि ये हमारी कार्य योजना है, ये अभी तक की कार्य योजना है, इससे आगे भी कार्य योजना बन सकती है। ये कार्य योजना हमारी प्रधानाध्यापक द्वारा इसको पढ़ लिया गया है, समझ लिया गया है और उसके बाद यहाँ पर प्रधानाध्यापक के हस्ताक्षर भी की कराए जाएँगे इस कार्य योजना में। क्योंकि मैं अपने विद्यालय की खुद ही प्रधानाध्यापिका हूँ, इसीलिए यहाँ पर ये मेरा ही साइन है। साथियों, इस कार्य योजना की पीडीएफ हमने तैयार कर दी है, जिसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रेषित कर दी जाएगी। आप वहाँ से इसकी पीडीएफ प्राप्त कर इसी के आधार पर अपने विद्यालय की कार्य योजना को भी बना सकते हैं। और यदि आपको हमारी ये कार्य योजना पसंद आई हो, सही लगी हो, तो इसको लाइक एंड शेयर कीजिए और इसी तरह की आवश्यक जानकारी हेतु वीडियो को प्राप्त करने हेतु चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।